प्लिजन प्लिजन टास्क नहीं करना चाहता प्लीज गो बैक टूर सेट्स प्लीज गो बैक टूर सेट्स अलाओ दिसकस्टन इस सदने विजलूसल लिया है कि क्वेश्चन आवर को चल ले देंगे माननी सदसेगर प्लीज प्लीज माननी सञे सिंगी गो बैक टूर सी तायम अगेन वार्निंग यू और निगियू मैं 15 मिनट के लिए सदानी स्टागित कर रहा हूँ आप से निवज़न के लिए प्रसक्राइबुआ रहना, गुदूर पर प्रओेज प्राइब मेंग जिए प्राइब शुपीघन टोड़ें प्राइब जी थे शेख प्राइब करें थे विए उन्रॉबेहिर राइज स्थाबाइबु थीयुजिंग थे भीटियुफे गोळूग थेए धाटर्ड करें तो इने कुपा भूड़ेश ओंग करश्स एक लिए दिएर लाफॉश्या पर टु रिंग निए भएविर नेत्स एंधिस एंगे लेंगे गिए टॉटी आपिश्ठी उड दोग स्वेट्व तेओटर सुगन्स स्वेट गूर्स भी उन जिए अएपन इस्ट्ध करश सुगन्स इंग कर दिए लूट्यां कि देन फिरोड़ कि ति अधर चाहिए। जो जा प्रफुर पिंसे नो, I think a like a page a page a page the person is adopted Shri Sanjay Singh is suspended for the remaining part of the current peak please leave the house you are being suspended Mr. Sanjay Singh जैन साथियों मैंने आज गुजरात में हुई 55 लोगों की मौतों का मामला उठाया एक बहुत बड़ी घटना गुजरात में हुई नकली शराब पीने के कारण उस प्रदेश में जहां पर शराब बंदी है घोसित तोर पे वहां पर 55 लोगों की जान चली गई 55 लोगों की मौत हो गई और अभी भी बहुत सारे लोग जिन्दगी और मौत से जूज रहे हैं मैंने उनका मुद्दा सदन के अंदर उठाया राज्यसभा में कल भी आवाज उठाई आज 267 के तहत नोटिस दिया बार बार मैंने चेयर से मांग की सरकार से मांग की कि सदन में आके इस मुद्दे पर जवाब दे प्रधान मंत्री जी भी गुजरात से हैं ग्री मंत्री जी भी गुजरात से हैं वो आएं और बताएं कि नकली शराब का धंदा गुजरात में कैसे चल रहा है कैसे हमारे पचपन गुजरात के भाईयों की जान चली गई लेकिन सरकार ने जवाब नहीं दिया मुझे सस्पेंट कर दिया गया है मुझे निलंबित कर दिया गया है लेकिन मैं बताना चाहता हूँ कि मैं अभी भी सदन में मौजूद हूँ मैं गुजरात में हुई मौतों का मामला उठाता रहूँगा नकली शराब से हुई मौतों का मामला उठाता रहूँगा ये आम आदमी पार्टी है अर्विन केजरिवाल की पार्टी है हम सब लोग मिलकर जनता के बन्यादी मुद्दों पर अपनी आवाज संसद और सलग दोनों जगा बुलंद करते रहेंगे और इसलिए मैं भी यहाँ पर पूरी मजबूती से बैठा हूँ और जब दो बजे अभी सदन सुरू होगा तो फिर ये नकली शराब का मुद्दा उठाऊंगा गुजरात में 55 लोगों की मौत का मुद्दा उठाऊंगा और गुजरात के मुख्य मंतरी का इस्तीफा मांगूंगा गुजरात के मुख्य मंतरी को तक्काल अपने पत से इस्तीफा देना चाहिए जैहे को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियोज को लाइक और शेर करना मत बुलिए